नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू study news. इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत का सबसे बड़ा single lane Dobra Chandhi motorable suspension bridge के बारे में। इस ब्रिज को टिहरी ज़िले में टिहरी झील पर बनाया गया है। तो जानेंगे इस ब्रिज के बारे में। सो लेट्स स्टार्ट. इस ब्रिज का निर्माण उत्तराखंड में टिहरी ज़िले में किया गया है। ये ब्रिज टिहरी ज़िले मुख्यालय को प्रतापनगर ब्लॉक से जोड़ेगा। टिहरी बांध बनने के बाद लगभग 40 किलोमीटर बड़ी जो झील बनी, उससे इस इलाके को जोड़ने वाले तमाम पुल और रास्ते झील के पानी में डूब गए थे, जिसके बाद से ही इस पुल को बनाने की मांग की जा रही थी। और कोई ब्रिज न होने के कारण टिहरी ज़िले से प्रतापनगर के बीच 100 किलोमीटर का रास्ता और लंबा हो गया था और लोगों को आने जाने में काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। इस परियोजना को सबसे पहले 17 अप्रैल 2006 को मंजूरी मिली, लेकिन साल 2006 से बन रहा यह पुल अलग-अलग कारणों से बन नहीं पाया था। अब ये पुल बनकर तैयार हो चुका है। इसका उद्घाटन उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने किया है। इन्होंने ट्वीट करके देश को जानकारी दी है कि देश के सबसे लंबे मोटरेबल डोबरा चांडी झूला पुल का उद्घाटन कर दिया गया है। इस पुल की कुल लंबाई 725 मीटर है। इसमें 440 मीटर सस्पेंशन ब्रिज है। इस पुल में खासियत यह है कि इसमें ट्रैफिक लाइट्स भी लगी हुई हैं और भारत के झंडे के आधार पर तीनों रंगों की लाइटिंग भी की गई है, जो रात को जलाने पर खूबसूरत दृश्य बनता है। तो ये थी जानकारी Dobra Chandhi motorable suspension bridge के बारे में। So thanks for watching this video. और आज दिवाली का पर्व है, सो दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। Have a nice day.